इस देखो ऐसा ए जहें वन्हिद्वाज़न हमारते पेव्च लुटा अटा वल्ड़न दोथाई हो तक राता है व्हाज़न दोथा पालड़ो ಪैरिंदbook दो अंच पैर वेकरता हलकी दोड़िंड़ और वो work done positive भी हो सकता है negative भी हो सकता है और zero भी हो सकता है तो उस positive work done के कारण body की energy में कुछ change आता है उस negative work done के कारण body की energy में change आता है और अगर zero है तो ठीक है energy में change नहीं आता है तो हम यह कहेंगे कैसी energy there are different types of energy there are different types of energy possessed by body there are different types of energy possessed by body there is something called as mechanical energy there is something called as mechanical energy अगर जो यह work done है that will change which energy mechanical energy अब तुम गोगे mechanical energy क्यों बोल रहे है मैंने कहाए energy तो सिर्फ mechanical energy नी बहुत तरह की energy होती है एक ऐसी energy भी होती है जो कि तुमारे mass के बर्चूब से होती है नहीं पता nuclear energy Einstein ने क्या आगया E is equal to mc square mc square से तुमारा क्या हो जाएगा तुम अगर तुमारे mass को खतम कर दें तुमारे mass को खतम कर दें तो इतनी amount of energy release हो जाएगी कितनी m into तुमारे mass जाएगे 58 kilo है तो 50 into 3 into 10 की power 8 का square इतने joule energy release हो जाएगी ये नहीं कहरा जला दें खतम कर दें annihilate कर दें तो mass is a form mass is a form of energy तो that's a different kind of energy that's your nuclear energy बात समझ में आई है नहीं आई तो I am not talking about nuclear energy this work then will change with energy mechanical energy of body and mechanical energy of body is of two types kinetic energy and potential energy कितने तरह के होती है kinetic energy and potential energy kinetic energy सबसे आसान है this is energy possessed by body by virtue of its motion तो उसको हम define किया हुए कैसे half m v square what is kinetic energy of body half m v square v क्या होग या speed speed का या magnitude of velocity का square तो kinetic energy of body तो किसकों सी energy हो गई उसकी स्पीड या उसके motion के वर्चू से उसके पास जो energy थी और potential energy थोड़ा सा अजीब सी चीज है सच्ची बता रहा हूं पोटेंशल एनर्जी वड़ी खतरना आगे पोटेंशल एनर्जी की definition देखते हैं क्या बोलते हैं पोटेंशल एनर्जी की definition देखते हैं इन आपकान में देखते हैं थाथे किता में दुक्छ और भी लिखा थे पोटेंशल आपकान में लिएयंटेशण वड़वाओर बताना में कुछ और भी था थैखते हां हां देखो configuration, मतलब ऐसे ऐसे shaft use करें जो कि मेरे को समझ में न आये, तो समझ में आया इसका मतलब, को तहीं नहीं आया होगा, यह तो समझ में आता है, यह स्पीड थी तो half mv square, हां यह न, यह कैसे बताओगे, यह कैसे बताओगे, what do you mean by energy possessed by body by virtue of its position, इसको ना example से सोचो, मैंने कहा, यह चाबी है, यहां से पकड़ा, और मैंने f लगाया उपर की तरफ, mg से जादा, तो यह उपर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, initial speed 0 थी, और ध्रिये जिने लेके जा रहा हो, तो speed हर instant पे 0 ही मान लो, और इसको उपर ले जाके मैंने यहां पे, रख दिया, तो मैंने जो work किया, वो positive work done किया या नहीं किया, सोचो, सोचो, नीचे mg लग रहा था, नीचे mg लग रहा था, उपर external force लग रही थी, और यह उपर गया, और क्या मैं यह कह सकता हूँ, कि मान लो, यह slowly गया, या slowly नहीं भी गया, work done by f कितना हो जाएगा, fh, हाँ या ना, और जो यह f ने positive work done किया, वो कहां गया, मैं नीचे भी speed 0 थी, उपर भी speed 0 है, तो वो work done कहीं तो गया, वो उसकी कौन से energy में चला गया, potential energy में चला गया, अब potential energy, एक तरह की नहीं होती, वो बहुत तरह की होती है, हम यह कह सकते है, potential energy, gravity वाले case में बोल देते हैं, gravitational potential energy, spring के case में बोल देते हैं, elastic potential energy, energy, और तुम्हारा क्या बोलते है, electrostatics में, coulum's law में, उसको बोल देते है, electrostatic potential energy, तो हम यह कहेंगे, potential energy, बहुत डिफरेंट तरह की हो सकते है, so what is the idea of potential energy, तो मैं अब भी definition बोली ते है, definition ते कुछ समझ में नहीं है, मैं ऐसे बोलू, definition में था, energy possessed by body by virtue of its orientation, मैं नहीं करना, मेरी definition, working definition, if I do some work on body, and then that work gets stored in the body, so that at a later point of time, I can get that work done back from the body, then that body is said to possess potential energy, if work done by force is stored in the body in some way, so that you can get that work done, that energy back, then that body is said to possess potential energy, तो potential energy की working definition, मेरे वाली लिखो, क्या लिखोगे, बहुत यह जीव है, if work done on body gets stored, if work done on body gets stored, in some way, so that at a later stage of time, you can retrieve that work done, in some form, then that body is said to possess potential energy, it is said to possess potential energy, कुछ कुछ समझ में आया है, topic is, टॉपिक एज, ग्रैविटेशनल, पोटेंशिल, एनरजी, क्या बोल देते हैं, जी पी, क्या बोल देते हैं, जी पी, तो अगर कोई body, M mass, H height, उपर लेके जाते हैं, कितना उपर लेके जाते हैं, H height, उपर लेके जाते हैं, तो उसकी potential energy में क्या आता है, gain आता है, सही भी में उपर लेके गया था, छोड़ूं अब आर, बाद में, तो वो नीचे आएगा, और GP कम होगा, और K बढ़ेगा, समझ में आया की नहीं आया, जब उपर से छोड़ूं आ, तो GP घटेगा, और K बढ़ेगा, तो इसका मतला, जब नीचे से उपर लेके जाऊंगा, तो GP बढ़ेगा, तो यह याद रख लेना, कि जब नीचे से उपर लेके जाते हो, तो gain आता है, gain in GP, which is given by MGH, पाथ के independent होता है, किसके independent होता है, यह भी रटलो, क्या चीज, कि अगर मैं ऐसे लेके जाऊंगा, तो भी GP में फरक कितना पड़ेगा, MGH, इसका मतलब किस चीज़ पर डिपेंड करता है, किस चीज़ पर डिपेंड करता है, वर्टिकल हाइट पर, किस पर डिपेंड करता है, वर्टिकल हाइट पर, तो किसी भी पार्टिकल को उपर लेके जाओगे, तो gain in GP आता है, कितना, MGH, किसी भी पाथ के along लेके जाओ, same gain in GP आएगा, MGH, gain, gain word is keyword है, gain, कि ऐसे ही अगर, mass M को, तुम नीचे लेके आओगे, H height, तो loss in GP आएगा, MGH, तो loss in GP आएगा, MGH, नीचे लेके आओगे, तो loss in, अच्छा, इबाइदे वे, loss positive है और negative है? loss तो positive ही होगा, gain भी positive होगा, और loss भी positive होगा, भई, तुम यह कह रहो हो न, में को loss होगया, 20 रुप आएगा, यह थोड़ी को होगे, कि loss होगया, minus 20 का, समझ में आ रहा है और नहीं आ रहा है? यार, getting my point or not, दोन ही positive quantity हैं, मैंने gain word use किया, तो मैंने कहा, कि okay, gain in GP, मतलब that is a positive quantity, उपर जाएगा तो gain आएगा, नीचे आएगा, तो loss भी positive quantity ही है, यहां तक का समझ में आ गया कि नहीं आ गया? Suppose करो, आज़ा कही बार ना, कही बार वो क्या कर देते हैं, जो यह potential energy होती है, जो potential energy है, उसके अंदर हमेशा क्या defined होता है? Change defined होता है, क्या defined होता है? Change in potential energy is defined, इसका कोई मतलब नहीं होता कि absolute potential energy कितनी है, तो absolute की बार बात करना चाहे अगर वो, कि gravitational potential energy कितनी है, तो उसके लिए फिर वो कुछ अजीब सी चीज़े बहुलने लगेगा, वो यह कहेगा कि एक ले लो reference level, क्या ले लो? Reference level, मैंने actually reference level के फंडे को literally ignore कर दिया, कैसे ignore कर दिया? Reference level ले लिए ज़र देखोगा, समझो, यह mass M था, यह height H1 पे था, तो इसकी potential energy इस instant पे कितनी हो गई? Potential energy इस one वाले point पे कितनी हो गई? Mg, H1, और यह जब यहाँ आ गया, तो इसकी potential energy कितनी हो गई? 2 वाली situation में, potential energy 2 हो गई, Mg, H2, मैंने कहा कि, ओके, absolute value define करने के लिए तो तुमने कोई ना कोई क्या करोगे? reference level के respect में potential energy define करोगे, कि इस वाले reference level के हिसाब से इसकी potential energy is Mg, H1, और इस reference level के हिसाब से यहाँ पे कितनी हो गई? Mg, H2, लेकिन अगर change define करना था, उसके लिए reference level लेने की ज़रूरत नहीं थी, जो कि मैं already define कर चुका हूँ, कैसे? मैंने का change in potential energy कितना हो गया? This, that is Mg, H. यही तो define किया, मैंने, मैंने सीधा कह दिया, gain in GP कितना हो गया? Mg, H2 minus H1, that is Mg, H. तो absolute value के लिए तो तुम्हे reference level चाहिए, लेकिन question में अगर तुम सीधा loss और gain लगा रहे हो, तो that is irrespective of reference level, तुम्हे reference level मानने की ज़रूरत नहीं है. हाँ, अगर कोई कहेगी, okay, what is its absolute potential energy? तो सबसे पहला question हमारा यह होना चाहिए, कि यह datum क्या है, datum बोलो यह reference level क्या है, कि हाँ यह reference level है, इसके respect में पहले potential energy कितनी थी? Mg, H1 dash, बाद में कितनी हो गई? Mg, H2 dash, लेकिन change कितना हो गया? Mg, H, वो तो भी रहेगा, तो change is always independent of reference level, तो इसलिए मैं रेफरेंस level को sort of ignore कर दिया, क्योंकि उसकी अभी जरूरत नहीं है, उसकी जरूरत तब पड़ेगी, जब वो absolute value of potential energy की बात करने की कोशिश करेगा, यहां तक की बात समझ में आई? अब जैसे यह reference level है, और अगर इसके नीचे होता, y distance पे point mass, तो अब इसके potential energy क्या लिखते? minus mg, y, और इसके उपर होता तो क्या बोल देते? potential energy is, 0, यहां तक की बात समझ में आई या नहीं आई? पक्का? नेक्स टॉपिक इज, law of conservation of energy. वाट लॉफ? law of conservation of energy. वे, law of conservation of energy क्या बोलता है? यह कहता है, losses in some energies is gains in some energy. यही तो बोलता है, losses is equal to gains. हाँ या ना? loss is equal to gain. यह बिल्कुल basic form of law of conservation of energy है. अच्छा, एक और चीज, loss का मतलब क्या होता है? loss का मतलब होता है, initial value minus final value. हाँ जी, सही बोला है या गलत बोला? loss का मतलब क्या होता है? initial value minus final value. क्यूंके उमेपाफ पहले 100 रुपे ते अब 80 रह गई, तो loss हो गया, 100 minus 80. initial value minus final value. और gain का मतलब होता है, final minus initial. minus initial. तो basically law of conservation of energy क्या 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 गयता है? losses in some form of energy is gains in some other forms of energy. यार हमने पढ़ी ही दो energy है, एक तो kinetic energy, और एक potential नहीं बढ़ी हमने, potential में भी एक subset बढ़ा है, gravitational potential energy. हाँ या ना? अब मैं एक question बनाऊ, कि मानलो मैं कहूँ, एक particle है mass M का, उसको height H से मैंने release कर दिया, mass M है, उसको height H से release कर दिया, यहाँ पर इसकी speed 0 है, और जब वो H नीचे पहुँचे गा, तो उसकी speed V हो जाएगी. कैसे मिकालते थे इसे? हम यह कहते थे, acceleration is G downwards, तो हम कहेंगे कौन सी equation लगा दो, थर्ड लगा दो, V square is 0 square, plus 2, नीचे वाली direction positive ले लो, यह वाली negative ले लो, तो हम यह कह सकते हैं, plus G into plus H, तो V आ गया root 2GH, यह आज तक ऐसे करते आया, इस question को, अब मैं दूसरे तरीके से सोच रहा हूँ, मैंने का यहां से यहां के बीच में देखूँ, तो यह particle नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है तो उसकी gravitational potential energy में loss आ रहा है, तो हमने कह दिया, loss in GP of M, is gain in, gain in K of M, loss in GP तो हो गया MGH, और gain in K E हो गया half M, V square minus half M, 0 square, यहां पर मैंने सोचा है, final minus initial, और इससे सीधा आ गया, V is root 2GH, अब तुम कोगे, यह ज़्यादा आसान था, यह ज़्यादा इसलिए था, क्योंगे तो इसकी तुम्हें आदत थी, आसान यह ज़्यादा है, इसमें कुछ समझना ही नहीं है, इसमें तो यह कहला है, नीचे गया तो loss in GP हो गया, MGH gain in K E हो गया, half M, V square, V हो गया, root 2GH, moreover, यह conservation of energy वाला method ज़्यादा, ज़्यादा flexible है, ज़्यादा flexible है, flexible कैसे है, मान लो, मान लो मैं कहता, हमने कहा, इसी question को modify किया, modify ऐसे किया, incline plane है, यहाँ पर velocity 0 है, यह angle theta है, यह height H है, यहाँ से छोड़ा, जब यह यहाँ पहुंचेगा, इसकी speed बता दो, ठीक है, यहाँ पर नीचे पहुंचेगा, इसकी speed बता दो, using dynamics, तो यहाँ से छोड़ा, इसकी acceleration है, G sin theta, इसकी displacement हो गई, H by sin theta, और मैंने कहा, V square, is U square, plus 2, G sin theta, into H by sin theta, तो V आजिया, root 2GH, अब लगा, थोड़ी महनत लगी, लेकिन मैं इसी question को, दुबारा सोचता, using conservation of energy, तो मैं क्या कह सकता था, भाई यहाँ से यहाँ गया, loss in GP आया, that is gain in K, loss in GP आगया, MGH, और gain in K आगया, half MB square, और V हो गया, root 2GH, लेकिन अभी भी बच्चे, convince नहीं है, कि यह method आसान है, हाला कि अब दिखाई दे राज यह आसान है, लेकिन वो कह रहें, नहीं हम तो चाहें, तो Newton laws और kinematics से कर लेंगे, मैंने का, let us make it a question, which cannot be done, using kinematics and dynamics, मैंने का, यह curve है, अब छोड़ दिया, यहां से, अब तो acceleration variable आएगी, हर point पे, क्योंकि हर जगे g sin theta, theta would be variable, slope will be variable, लेकिन अब मैं directly कह सकता हूँ, loss in GP, is gain in ke, तो यहां पर भी speed कितनी आ जाएगी, root 2J, अब power दिखाई जी, conservation of energy की, कि यह question तुम्हारा, kinematics and Newton laws से, almost impossible था, लेकिन हम using conservation of energy, directly कह सकते हैं, speed is root 2J, तो conservation of energy का, कुछ drawback भी है, तीनो situationों में, नीचे आने में, speed तो same हो गई, पहली बात तो velocity सेम नहीं है, क्योंकि direction सब में अदग level है, and time सेम नहीं है, तो पहली बात तो conservation of energy, कभी भी velocity नहीं देता, वो हमेशा, V का square देता है, speed देता है, तो एक तो ध्यान रहे है, कि भई इसमें conservation of energy में, में मेंशा speed निकलेगी, direction नहीं निकलेगी, और दूसरा, time अलग-अलग होगा, तो conservation of energy को उससे फरक नहीं पढ़ रहा, वो तो overall यह कह रहा है, कि loss is ethical to gain, भाड़ में जाओ time, तीनों में time अलग-अलग अलग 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 time को, तुम कैसे सोच पाओगे, using Newton loss सोच सकते हो, using kinematic सोच सकते हो, using conservation of energy नहीं सोच सकते हो, तो कि इसमें कहीं भी time का factor नहीं आ रहा है, suppose करो, अब जैसे मान लो, मान लो हम यह कहते हैं कि यह building है, यह height h है, इससे हमने u से ऐसे फैंक दिया, यह ऐसे जाएगा और ऐसे गिरी जाएगा, यहाँ पर नीचे पहुँचा तो speed इसकी V हो जाएगी, अब conservation of energy लगाऊँ, 1 और 2 के बीच में, तो मैं कहुँँगा loss in gp, is gain in ke, अब loss in gp तो हो गया mgh, और gain in ke हो गया half m, v square minus half m, u square, यही तो होगा, तो यह आजाएगा v square, v square is u square plus 2gh, या फिर v आजाएगा, u square plus 2gh का, under the root, अब तुम कहो, मैंने u से नीचे फैका होता तो, मैंने का, फिर भी भी आएगा, u से ऐसे फैका होता तो, projectile बने का, लेकिन जो speed आएगी वो, थीटा पे फैका होता, ऐसे, ऐसे, मैंने का, बेटा, सब में, सब में, final speed, थीटा के dependent नहीं आएगी, final speed बने बने इंडिपेंदेंट अफ थीटा, अब किसी को यकीन ही नहीं हो रहा तो, मैं कर सकता हूँ, projectile चे यह, u से फैका, angle थीटा पे फैका, तो क्या मैं कह सकता हूँ, जब यह hit करेगा, तो x कॉंपनेंट तो constant रहता है, तो यह तो u कॉस थीटा ही रहेगा, और यह y कॉंपनेंट वीवाई हो जाएगा, और हम कह सकते हैं, वीवाई स्क्वेर इज यू साइन थीटा का, होल स्क्वेर, प्लस तू, माइनस जी, इंटो μाइनस अच, तो इस क्वेर पोजिटी सू, बजिटी सू क्वेर इन affirmation रहे सिटार्ट दू रहे ऐगा, इस जीवाई यू स्क्रागा, नेट स्क्वेर कीतनी हाएगी, वी, निजैट स्क्वेर प्लस इस स्क्वेर का अंडर दरू हैं, that is u sin theta whole square plus 2gh so technically ये कितना आ गया u square plus 2gh का अंटर दरूप that's independent of theta भी नुना भी चाहिए था by conservation of energy losses is equal to gains that's independent of theta मैं दुक आधा vertical height पर होता है gp gain in gp loss in gp vertical height से देखते हैं पाद से दो देखते ही नहीं है हाँ बच्चों तो हम क्या कह रहे थे conservation of energy थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया थोड़ा थोड़ा ही आया ज्यादा नहीं आया है अब गुष्टा करके देख लो यार यहां से u से फैक्ते थी maximum height कितनी होती थी maximum height कितनी होती थी u square by 2g मैंने का ना मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता मुझे बता है maximum height जब होती थी जब speed 0 हो जाती थी अब मैं 1 से 2 पे लगा हूँगा तो मैं कहूँगा loss in kinetic energy loss means initial minus final तो initial हो गया half mu square final हो गया 0 is gaining gp that is mg h तो मैंने का भया hr या u square by 2g क्या question था नीचे से फैका u से तो कितनी हाइट तक जाएगा कितनी हाइट तक जाएगा तो हमने 1 से 2 conservation of energy लगाया और हमने का 1 से 2 जाते हुए loss in kinetic energy loss in kinetic energy means initial minus final initial minus final किया तो half mu square minus 0 is gaining gp gaining gp आगया mg h तो हमने का h आगया u square by 2g जो कि I think kinematic से भी ही आता था maximum height from ground used to be u square by 2g मैं यह कह रहा था suppose करो suppose करो यह डबबा है यह situation कि यह M2 है कि यह M1 है यहाँ पर speed 0 है इसकी speed भी मान लो कितनी है जीरो है दौनों को पूरे system को हमने rest से छोड़ दिया question है जब यह h height गिर जाए तो इसकी speed कितनी हो जाएगी जब यह h गिर जाए तो इसकी speed कितनी हो जाएगी तो इसको करनी का एक तरीका तो क्या था इसकी acceleration निकाल लो इसकी acceleration निकाल लो a हो जाएगा m2 minus m1g upon m1 plus m2 into h तो v आ जाएगा इसका under the root तुम्हें लग रहा है यह तरीका fast है यह तरीका बहुत slow है क्यों क्योंकि इसके अंदर तुम्हें acceleration तो याद थी नहीं तो पहले बनाओगे fpt फिर निकालोगे acceleration उसके बाद third equation लगेगी v square is u square plus 2as अब मैं सोच रहा हूं कि क्या मैं इसके अंदर conservation of energy लगा सकता हूं क्या मैं यह कह सकता हूं जब m2 नीचे आया तो इसका loss in gp हुआ और वो loss in gp कहां चला गया gain in k गलत कह रहे हूं क्योंकि इसका loss in gp है वो अगर gain in k में चला जाता तो speed आ जाती है तुमने actually क्या हुआ m2 पे अगर मैं conservation of energy लगां conservation of energy लगां किस पे एंटू पे तो मैं यह कहूंगा loss in gp of m2 इस पे forces देखो ना नीचे लग रहा है m2g ऊपर लग रहा है tension वही एंटू जी का work done तो count नहीं कर रहे क्यों count नहीं कर रहे क्योंकि वो तो potential energy में ही चला गया जो work done होता है gravity वाला उसी के in lieu in replacement of work done you are using the concept of potential energy you can write that down somewhere why we are using the concept of potential energy I don't want to count work done by gravity in replacement of work done by gravity I am using the concept of gravitational potential energy मैंने बताया है नहीं लेकिन आप समझ में आ रहे नहीं समझ में आया अरे भाई जब यह ऊपर से नीचे गिरता था तो m2g वाला mg वाला work लगता था उस work done को मैंने count किया भी जब conservation of energy लगा रहा हूं तो नहीं count किया न तो तुम कोगे फिरो work done आप count क्यों नहीं कर रहे जो यह particle छोड़ते थे उपर से तो इसके उपर नीचे लगता था mg तो mg का work done count क्यों नहीं करते मैंने का उसको जो count नहीं कर रहे that is in replacement of work done I am using something called as potential energy तो actually potential energy का funda क्या है कि कुछ forces का work done तो मैं प्रवचन देता हूं don't write anything वहीं वो end में जो आने वाला है दो तरहें की forces होती है conservative forces and non conservative forces conservative forces ऐसी होती है जिनका work done path के independent आता है जैसे कि mg जो थी यह इसमें इधर से जाओं टेडा मेडा होके या straight चला जाओं या ऐसे चला जाओं हमेशा work done कितना आता था MGH आएगा यह मैं प्रूव कर सकता हूं अभी प्रूव नहीं किया मैंने किसी भी path के लिए I can show that the work done is always MGH तो ऐसी forces का work done हर question में दुबारा दुबारा निकालू में मेरा काम बढ़ेगा तुम्हारी energy जाएगी तो उन लोगा ने कहा यार ऐसी forces जिनका work done हमेशा सेम आता है path के independent आता है उन forces का नाम दे दो conservative forces और उन forces का work done बार बार मत निकालो उसकी जगें work done की जगें एक नया function define कर दो mathematical function called as potential energy कि हम ये कहेंगे कि उसके work done को ना लिखके हम क्या लिखाएंगे कि अच्छा उसकी energy में क्या आ गया उसकी potential energy में change आ गया तो हम ये जो use कर रहे है potential energy उसका technical meaning क्या है तभी तुम्हें समझ में नहीं आ रहा था potential energy क्योंकि इसको समझाया ही नहीं गया है डंग से potential energy is a way of way of avoiding finding work done by certain forces again and again you don't want to calculate that again and again because it always comes out to be same तो ऐसी forces जिनका work done बार-बार similar सा आएगा particular situation में तो उन forces का work done हम बार-बार नहीं निकालेंगे उसकी जगे हम क्या define कर देंगे potential energy define कर देंगे और फिर हम कहेंगे okay I don't want to find work done about work done by gravity और work done by spring force को भी वो भी हमिशा similar सा कुछ आएगा तो उनके work done की जगे हम क्या कहेंगे उसके energy हो गई इतनी potential energy कि समझ में आया की नहीं आया तो उससे तुम क्या हो जाएगा बार-बार वह different path पर जाके integrate करके work done कौन निका लेगा सेम ही तो आना है तो इसलिए potential energy तुम्हें समझ में नहीं आ रहा और वह समझ में आ भी नहीं सकता क्यों नहीं आ सकता क्यों पहले में बैठके समझाओं आदे गंटे तक यह conservative force थी non-conservative थी उसके चक्कर में तुम्हें conservation of energy लगाना तो जाओगे भूल तो हमने पहले ही सिखा देंगे किया कैसे apply करना है और बाद में उसके पीछे वाली theory बता देंगे कि हाँ यार यह ऐसा जो हमने किया था ना potential energy define किया यह क्यों define किया यह इसलिए define किया क्योंकि मुझे work done by mj निकालने का मन नहीं था यह रिखेंटिंग मैं point or not आप कुछ-कुछ पलने बड़ा तो मैं यह कह रहा हूँ M2G का work done तुम्हें count करने की ज़रूरत नहीं है क्यों क्योंकि M2G का work done तो तुमने यह कह दिया कि यार नीचे गया तो उसका gravitational potential energy में क्या आगया loss आगया अब problem क्या थी कि तुमने गलत सोचा कि इसका gravitational potential energy का loss इसकी kinetic energy का gain है वो गलत सोचा कि loss in Gp of M2 is not equal to gain in kinetic energy of M2 no क्योंकि some amount of energy will be eaten up by tension क्योंकि tension कहेगा भाई मैं motion को oppose करूँगा मैं energy खाऊँगा तो इसका जो loss in Gp आया मान लो 50 joule तो 50 joule में से kinetic के अंदर कितना आया होगा 30 joule और 20 joule कौन खा गया tension खा गया तो यहाँ पर conservation of energy में तुम यह नहीं कह सकते कि loss in Gp of M2 is gain in Ke of M2 साथ में यह बोल तोगे plus some energy is work done by मत को done against tension तुम कहोगे against word क्यों use किया यहाँ बात सुनो यहाँ पर जो loss आया I am a big fan of positive numbers I hate negative numbers so loss आया वो positive gain आया वो positive work done by tension negative था तो इस equation को तीन किताब बे खोलोगे तो तीन different तरीके से conservation of energy की equation लिखी होती है तीन different तरीके से hc पर्मा लिखता है initial total is final total कुछ coaching वाले बोलते हैं work energy theorem लगा दो school वाले कहते हैं work energy theorem लगा दो और कुछ मुझ जैसे लोग होते हैं losses is equal to gains लिख दो तुम कोगे कौन सा अच्छा है यह तीनो से same equation बनेगी कोई एक चीज को perfect कर ले ना किसी एक चीज को perfect कर ले ना और क्योंकि मुझ से पढ़ रहे हो तो कौन से वाला perfect करोगे जो मैं कहूंगा equation same बनेगी चीजे rearrange हो सकती है किसी में मेरी चीज जगह में जो left hand side में आ रहा है उनके में हो सकता है वो right hand side में आ जाए that will be the only difference equation will not change तो अब जो मैंने बोला भही मैं कह रहा हूं I am a big fan of positive numbers I said loss in GP that is M2GH is half M2V square and work that आगे इस tension का मतलब है TH तुम कोगे माइनस TH नहीं work done by tension is माइनस TH work done in overcoming the tension is प्लस TH अब तुम कोगे यह वादा confusing है हाँ I agree है कुछ लोग इसको उल्टा करके लिखते हैं वो कहते हैं GP में जो loss आया माइनस जो tension ने खाया is gain in kinetic energy तो वो पता दला इस quantity को ज़र लिख देंगे फिर work done against यह tension नहीं लिखेंगे work done by tension लिखेंगे तो ऐसे confusion में मत पड़ो जो मैं मेर से सीख रहो तो जैसे मैं सोच रहा हूँ वैसे सोचो क्या कहोगे इसका GP का loss इसके kinetic energy में gain में चला गया and work done against tension मतलब work done in overcoming tension that is plus TH अब दूसरे वाले पर सोचो अब दूसरे वाले पर सोचो यहाँ पर इसकी speed 0 थी यह उपर गया यार इसकी speed भी बढ़ गयी यार इसका तो GP भी बढ़ गया इसकी तो kinetic energy भी बढ़ गयी दौनों बढ़ गयी तो loss तो कुछ हुआ ही नहीं मैं का रुको M2 पे conservation of energy M1 पे conservation of energy कहेगा work done by tension work done by tension क्योंकि इस पर tension ऐसे लग रहा था tension ने जो work किया उसका कुछ पार्ट तो चला गया gain in GP of M1 और कुछ पार्ट चला गया gain in kinetic energy of M1 पर ये बात समझ में आई या नहीं आई कि कुछ तो kinetic energy में चला गया work done और कुछ उसका GP में चला गया तो इसकी equation क्या बनेगी pH is is तो तुम्हें conservation of energy की equation बनाने की जरूए थे किसके लिए system के लिए किसके लिए system के लिए लेकिन मान लोग किसी ने question में पूछी लिया की M2 पे बनाओ और M1 पे बनाओ तो ये नहीं होना चाहिए कि ये आसान चीज़ करनी नहीं आती system पे क्या बनेगी सोच के conservation of energy भाई ये उपर से नीचे गिरा बोर्ड की तरफ देख लो ये उपर से नीचे गिरा तो हम कहेंगे loss in loss in gp of M2 is gain in gain in gp of M1 plus gain in gain in kinetic energy of both तर सीधा कह दूँगा loss in gp of M2 तो हो गया M2GH is M1GH plus half M1V square plus half M2V square ये बन जाएगा M2 minus M1 GH into twice upon M1 plus M2 का square root is V that's same as this बात समझ में आई या नहीं आई पक्का ये हजम हुआ है जैसे फॉर एक्जामपल मान लो कॉस्चन है ये जमीन है यहाँ पर डबबा रखा है इसका मास M1 है यहाँ पर एक और डबबा रखा है इसका मास M2 है इसका मास M1 था इसका मास M2 था velocity 0 थी यह H गिरा तो इसकी speed कितनी आ गई V आ गई हाँ या ना तो अगर मैं conservation of energy लगाऊं सिर्फ और सिर्फ M2 पर तो मैं यह कहूँगा loss in GP of M2 is gain in K of M2 plus work done against tension तो यह हो जाएगा M2 GH is half M2 V square plus TH is that fine M1 पर लगाएंगे तो यह जाएगा H आगे और यहाँ पर आते आते इसकी speed आ जाएगी GP में change नहीं आया GP में change नहीं आया इसमें आएगा work done by tension is gain in kinetic energy of M1 तो यह आजाएगा TH is half M1 V square और technically इन दौनो conservation of energy की equations को अगर add कर दूँ तो system की बन जाएगी TH दौनो तरफ से कट जाएगा और क्या बनेगा loss in GP of M2 that is M2GH is gain in kinetic energy of M1 plus gain in kinetic energy of M2 M2 तो V आजाएगा 2M2GH upon M1 plus M2 का square root यह अच्छे से समझ में आया की नहीं आया यह मैंने system की बना दी system की में क्या बनाया loss in GP of M2 is gain in kinetic energy of M1 and M2 suppose करो एक और अच्छा सा question है आसान सा यह है M1 यह है M2 यह angle है theta यहाँ पर velocity हो गई 0 यहाँ पर velocity हो गई 0 मान लो यह नीचे आया H इसकी speed हो गई V यह H उपर जाएगा यह यह H plane के लॉंग जाएगा यह यह एसे ह जाएगा प्लीन के लॉंग जाएगा है रसी के लॉंग जाएगा रसी के लॉंग जाएगा इसकी speed V हो जाएगी अब conservation of energy लगाओ system पे system पे क्या कोगे loss in क्या लिखोगे system पे loss in मैंने ये कहा कि ये h जाएगा तो ये plane के along h जाएगा vertical height h मत भेज देना पहला गलती जहां पे होईगी तुमसे और फिर कहोगे loss in gp of m2 is gain in gp of m1 plus gain in kinetic energy of both kinetic energy तो दोनों के बढ़ेगी तो सीधा मैं कह दूँगा loss in gp of m2 कितना हो जाएगा m2 gh और gain in gp of m1 कितना हो जाएगा m1 g h नहीं होगा h sin theta तो कि vertical height कितना गया यह h sin theta is gain in kinetic energy of m1 हो जाएगा half m1 v square और gain in kinetic energy of m2 हो जाएगा half m2 v square तो इससे भी निकल जाएगा एक line में कितना आ जाएगा m2 gh minus m1 gh sin theta into 2 divided by m1 plus m2 का under the road यह सब को समझ में आया की नहीं आया कि सपोज इधर देखो सब कि सपोज अब तुमने नोटिस किया मैंने इसका मतलब यह नहीं है कि तुम्हें नहीं आनी चाहिए तुम्हें बनानी आनी चाहिए क्या होगी m2 की क्या होगी loss in gp of m2 that's m2 gh is gain in kinetic energy of m2 half m2 v square plus work done against tension that is ph इसमें work done by tension that is th is gain in kinetic that is half m1 v square m1g x sin theta इसमें लिखना वहापर ऐसे लिख्क्या होगे न तो 0 मिलेगा क्या लिखोगी work done by tension is gain in kinetic energy of m1 plus gain in gravitational potential energy of m1 यह लिखतो भी तो शायद मिल जाएं कुछ समझ में आया कि नहीं आया अब इधर देखो मान लो एक डब्बा ऐसे है एक डब्बा ऐसे है इधर देखो ध्यान से यह ऐसे है यह एसे है यह मास m1 है यह मास m2 है यहाँ पर speed है 0 यहाँ पर भी speed है 0 question पूछा गया कि उनको छोड़ दिया गया छोड़ देंगे तो कहा गया कि यह h गिरा तो इसकी speed कितनी हो गई तो ध्यान से देखेंगे कि जब यह h गिरा तो इसका center भी h गिरा और यह fixed है तो यह वाला point 2h नीचे आएगा तो यह भी 2h उपर जाएगा समझ में आया क्या फंडा लगा रहा हूँ जो पुली है उसका जो center होता है उसकी acceleration क्या होती थी a0 और इस end की क्या होती थी मान लो 0 तो इस वाले की हो जाती थी 2a0 यह यह कहते थे कि इसकी अगर होती a1 और इसकी होती अगर a2 तो center की हो जाती थी a1 प्लस a2 by 2 कुछ-कुछ याद आ रहा है या नहीं आ रहा है तो मैंने कहा कि यह 2h जाएगा not only यह 2h जाएगा यहाँ पर गलती करने वाले हो इसकी speed भी 2v हो जाएगी देखा ऐसे गलती आ होती है फिर loss in gp of m2 m2 कितना होगा loss in gp of m2 हो जाएगा m2 gh is gain in gp of m1 हो जाएगा that will be m1 g 2h is gain in plus gain in kinetic energy of m2 हो जाएगा that is half m2 v square plus gain in kinetic energy of m1 हो जाएगा half m1 2v का square तो यह answer आ जाएगा m2 gh minus m1 g 2h into twice upon m2 plus 4m1 का square root is b was that tough मैं ये बता रहा रहा था मेरा पढ़ाने के style में क्या होगा दिरे-दिरे question अलके अलके tough होते जा रहे हैं पिर इन में एक एक चीजे एड जाएगा फ्रिक्शन आ जाएगा अभी तक friction नही ता फिर friction आ जाएगा फिर फिरक्शन आ गया थोरदे बाद spring आ जाएगा लगाते रिंगे हम conservation of energy ठीक है आज की lecture के end तक क्या था conservation of energy ही था ठीक है तो do couple of questions do couple of questions for example यह question है यह डबा है इसका mass M1 है इसका मास M2 है यहाँ पर विलास्टी 0 है और यह H गया तो इसकी विलास्टी हो गई V अब एक तो कंजर्वेशन अफ एनर्जी की एक्वेशन बनाओ किस पे M2 पे एक कंजर्वेशन अफ एनर्जी की एक्वेशन बनाओ M1 पे एक कंजर्वेशन अफ एनर्जी की एक्वेशन बनाओ सिस्टम पे और उससे गेट V कर लोगे जब यह हो जाए तो अगला क्वेशन कर लेना हमने कहा यहाँ पर विलास्टी 0 है यह एंगल खीटा यह ऐसे तो उपर जाएगा ही नहीं F लगा दिया F लगा दिया F लगा दिया और जब यह हाइट H चला गया तो उसकी स्पीड कितनी हो गई उसकी स्पीड कितनी हो गई और ध्यान रखना है मैं फ्रिक्शन कहीं भी नहीं डाल रहा हूँ All surfaces are smooth question संब्या है क्या है नीचे से F लगा दिया और यह उपर जा रहा है और जब यह height H पर चला गया तो इसकी स्पीड कितनी हो गई obviously हम इन questions को acceleration से कर सकते है obviously I don't want to do that I want to apply conservation of energy अगर यह tough लगने लगे अगर यह question tough लगने लगे तो it's better कि यह वाला question try करना क्या question कि ऐसे है smooth ground है कैसा है smooth ground है F लगा दिया angle theta पे mass M है और जब यह X चला गया तो उसकी स्पीड कितनी हो गई तो शायद पहले question number 2 try करना फिर question number 3 try करना सबसे पहले question number one try करना और अगर यह नहीं हो रहे हैं तो जो अब तक कराए हैं उन तीनों को revise करके फिर यह try करना यह वाट 5 minutes इधर देखो भाई यह H नीचे गया और इसकी स्पीड नीचे भी आ गई तो हम यह कह सकते हैं यह कितना जाएगा H by 2 तो यह आगे जाएगा H by 2 और इसकी स्पीड आ जाएगी V by 2 तो तो conservation of energy system पे तो लग जाएगा M2GH is half M2 V square plus half M1 V by 2 का whole square और अलग-अलग लगाएगे तो loss in GP M2GH अज़ा इसमें टेंशन अगर Tली और इसमें Tली तो इसमें 2Tली तो M2GH is half M2 V square plus work done against tension that is T H और यहाँ पे हो जाएगा 2T और displacement हो गया H by 2 तो work done by tension is 2T into H by 2 is half M1 V by 2 का whole square और इन तौनों एक्वेशनों को add कर दूँ तो नीचे वाली आ जाएगे yes sir happy state भाई यह वाला भी होना चीए था MJ इदर लगा normal इदर लगा मैंने का भाई यहाँ से यहाँ जाएगा इसमें सोचना पड़ेगा work done by F is gain in kinetic energy that is Fx cos theta is half M V square तो V आगया 2Fx cos theta by M का अंड़ रूट yes sir yes sir yes sir hanji yes sir सही का yes sir अब इस वाले का देखा भाई भाई M G भी लग रहा है normal भी लग रहा है acceleration भी है तो मैंने का work done by F work done by F is I think gain in GP also plus gain in kinetic energy also तो work done by F तो हो गया F L F L F L नी वा L नी दिया ना ये H by sin theta तो work done by F तो हो गया F H by sin theta is gain in GP that is M G H plus half M V square हां जी ये तो तो अ गद रहा है got it or not work done by F that is F H by sin theta वही gain in GP भी दे रहा है और वही gain in kinetic energy भी दे रहा है अगे दे रहा है more or less more or less more or less अच्छे समझ में आया है okay उसका क्या है question करने जे कुछ खास लेना देना नहीं है ऐसे देखो ये वाला question सबसे आसान question दे समझे तो बढ़िया रहेगा सियत के लिए ये question था ना ये M1 था ये M2 था नीचे लग रहा था M2G उपर लग रहा था T यहाँ पर velocity थी 0 ये नीचे H आता था और यहाँ पर speed बन जाती थी इसकी कितनी V मैंने इस पर conservation of energy कैसे लगाया था सिर्फ M2 पर मैंने का था loss in GP of M2 is gain in kinetic energy of M2 plus work done against tension समझ में आई बात है नहीं आई उसके हिसाब से equation लिखी थी M2GH is half M2V square plus TH मैं यह इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हो सकता है sometimes your school वाले might not accept this situation लेकिन यह बिल्कुल सही है इसमें थोड़ा था feel वाली बात है तुम्हें समझ में आना चाहिए कि our loss in GP था उसका gain in KE भी हुआ और work done against tension भी हुआ मैंने conservation of energy हमेशा कैसे लगानी है losses is equal to gains और मुझे energy के flow के बारे में feel आ रही है कि tension ने कुछ energy खा ली जो GP का loss हुआ सारा kinetic में नहीं आया कुछ कहा चला गया tension ने खा लिया अब क्या होता है कि school में हम क्या सीखते है something called is work energy theorem क्या सीखते हैं work energy theorem work energy theorem क्या कहती है work energy theorem क्या कहती है work done by all forces is that's it there is no concept of potential energy there is no concept of potential energy क्या कहती है work done by all the forces on the body is gain in change in kinetic energy change मतलब word is actually change तो change का मतलब तो हमेशा क्या हो गया final minus initial अब क्या मैं M2 के उपर लगा सकता हूँ यह सोच के work done by all forces क्या हो गया M2 G H minus TH क्या बोलोगे M2 GH minus TH is is half M2 V square minus 0 is that the same equation which I said तो यह हो गया work energy theorem और this is how you apply conservation of energy in work energy theorem तुम्हें लगेगा यार यह ज्यादा आसान था इसमें तो थोड़ा तब भी confusion होने का डर है लेकिन जब question tough होने लगते हैं तो इस वाले में lengthy होने लगता है समझ में आया की नहीं आया पक्का फिर कहते हैं work energy theorem को करते हैं work energy theorem क्या modified क्या modified कैसे modify करते हैं कि work done by all forces को लिख दो work done by conservative forces plus work done by non conservative forces is change in kinetic energy ठीक है यहां तक दो तरहें की forces हो गई कुछ एक type 1 एक type 2 यह ऐसी होती है जिनके लिए potential energy function define किया जा सकता है तो फिर यहां पर एक definition आती है क्या definition आती है definition आती है कि change in potential energy is negative work done by conservative force कुछ समली में आया बस defined ऐसी how your change in potential energy is defined negative work done by conservative force कल तुम यह बत काना कि हमें यह यह नहीं आता formula यह आना चाहिए अब तुम सोचोगे ऐसा होता है क्या हां होता है example के तौर पे अगर इस मास को उपर ह लेके गए तो मैंने तो change in potential energy क्या बोला था MGH delta U क्या बोला था मैंने MGH वो यही तो हो गया क्योंकि नीचे लग रहा था MGH H उपर हुआ तो work done by conservative force क्या था minus MGH minus of minus MGH क्या हो गया plus MGH हां यह ना दूसरा example यह मास अगर नीचे आता तो मैंने loss बोला था MGH change क्या होगा minus MGH वो कैसे हो जाएगा delta U is defined as negative of work done by conservative force तो यह हो जाएगा हमारा work done by conservative force तो हो गया MGH क्योंकि MGH तो नीचे ही लग रहा है MGH और आगे negative sign तो delta U हो गया minus MGH फिर उन्होंने का इस work energy theorem में क्या लिख दो इसको लिख दो minus delta U plus work done by non conservative force is change in kinetic energy फिर लिख दो work done by non conservative force is delta K plus delta U अब सोचेंगे क्या इससे निकलेगा same answer मैंने का work done by non conservative मैंने का देखो MGH को छोड़के बाकि जितनी भी है उनको तुम्हे non conservative मानलो तो इस body के उपर बाकि तो tension ही लग रही है तो work done by tension क्या हो गया minus TH change in kinetic कितना हो गया half M2 V square और change in potential energy क्या हो गया delta U, delta मतलब minus आई गया आपर minus M2 GH मैंने का ना तीन तरह से लगा सकते थे एक तरीका तो क्या हो गया proper work energy theorem लगा दो उसमें तो potential energy की बात नहीं कर रहे हो दूसा तरीका क्या आओ गया उस जो work energy theorem में उसको modify कर दो और कह दो कि यार वो conservative forces के work done के इसाब से हम potential energy define कर सकते हैं क्यूं कर सकते हैं भाड में जाए कर सकते हैं और वो कर सकते हैं वो कैसे potential energy define करी that is negative work done by conservative force फिर हमने कहा कि यहां पर equation क्या बन जाएगी work done by non conservative is delta ke plus delta u समझ में आ रहा है तो gravity को छोड़के बाकि सबको तुमने कह दिया कि उनका work done काउंट करो तो यहां पर आ जाएगा minus th delta ke plus delta u delta u आएगा तो तो मतब एक सेम ही equation बनी है यही equation यहां बनी है और यही equation हमने बनाई थी वो तीन different तरीके से बन सकती है school वाले या तो यह use करेंगे ज्यादा उनका mood करा तो यह use करेंगे यह सबसे feel वाली equation है यह कोई use नहीं करता यह हम use करेंगे कुछ बात समझ में आई यह नहीं आई equation तीनो same